नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dharmik bate और विचार में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे देश में दिवाली को बहुत धूमधाम से मनाने की परंपरा है और इन त्योहारों की शुरुआत धनतेरस से हो जाती है। दोस्तों, इस त्यौहार में सबसे पहले मुख्य त्यौहार पड़ता है धनतेरस। धनतेरस के दिन हम घर में नई वस्तुएं खरीदते हैं तथा माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर घर की दरिद्रता को दूर करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको धनतेरस का शुभ दिन, मुहूर्त तथा इस दिन हमें कौन सी चीज़ें खरीदनी चाहिए जिससे कि हमें माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो सके, इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताऊंगी। इसके लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। इस साल धनतेरस 2 नवंबर मंगलवार के दिन पड़ रही है। दिवाली की शुरुआत धनतेरस के पर्व से हो जाती है। कहते हैं कि इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करने का विशेष महत्व है। साथ ही कुबेर देवता और माता लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है। मान्यता है कि इस दिन समुद्र मंथन के दौरान भगवान धन्वंतरी हाथ में लोटा लेकर प्रकट हुए थे। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन धनतेरस मनाई जाती है। इस दिन शुभ मुहूर्त में लोग सोना, चांदी, बर्तन, विभिन्न आभूषण खरीदते हैं। कहते हैं कि इस दिन जो कुछ भी खरीदा जाता है वो दोगुना हो जाता है। धनतेरस के दिन अक्सर लोग बहुत सी चीज़ों को खरीदते हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम लोग ही जानते हैं कि किस वस्तु की शॉपिंग करनी है और किसकी नहीं, अर्थात कौन सी वस्तु खरीदना हमारे लिए शुभ होगा और कौन सी अशुभ। तो दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की शॉपिंग करनी है या ख़रीदना है जिससे कि हमारे घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। इसमें सबसे पहला स्थान आता है सोना चांदी की चीज़ों का। मान्यता है कि धनतेरस के दिन सोना चांदी खरीदना बेहद शुभ माना गया है। कहते हैं कि इस दिन जो भी चीज़ें खरीदे जाती हैं उनमें कई गुना वृद्धि हो जाती है। इतना ही नहीं, अगर इस दिन सोने की चीज़ें ना खरीद सके तो हम चांदी के लक्ष्मी गणेश के सिक्के भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, दूसरा स्थान है झाड़ू का। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना भी बेहद शुभ माना गया है। झाड़ू को लक्ष्मी जी का रूप माना जाता है। कहते हैं कि इस दिन झाड़ू खरीदने से गरीबी, दुख और स्वास्थ्य समस्याओं के साथ किसी भी प्रकार की वित्तीय परेशानी से तुरंत छुटकारा मिल जाता है। साथ ही झाड़ू खरीदते समय इसके नियमों का भी ध्यान रखना जरूरी होता है। तीसरा है वाहन। कहते हैं कि इस दिन किसी भी वाहन को खरीदना बहुत शुभ होता है, इसलिए आप अगर कोई बाइक, कार, स्कूटर आदि खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए शुभ हो सकता है। दोस्तों, अगला है laxmimata और गणेश जी की मूर्ति। दिवाली के दिन पूजे जाने वाले लक्ष्मी जी और गणेश जी की खरीदारी आपको धनतेरस के दिन ही कर लेनी चाहिए। कहते हैं कि धनतेरस के दिन लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति खरीदना बेहद शुभ होता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो यह आपके लिए सौभाग्य, सुखदायक और शुभता प्रदान करने वाला होता है। धन की वर्षा करती हुई माँ लक्ष्मी की मूर्ति खरीदना इस दिन बहुत शुभ होता है। दोस्तों, अगला स्थान है पीतल का। पौराणिक कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान जब भगवान धन्वंतरी प्रकट हुए थे तो उनके हाथों में पीतल का कलश था। ऐसा माना जाता है कि इस पीतल के कलश में अमृत भरा हुआ था और ये मान्यता भी है कि भगवान धन्वंतरी को पीतल बहुत पसंद है, इसलिए इस दिन पीतल की वस्तुएं खरीदना बहुत शुभ होता है। दोस्तों, इसके साथ साथ आप तांबे की वस्तुएं भी खरीद सकते हैं, जिससे कि आपके घर में वर्ष भर भगवान धन्वंतरी और माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for watching.